नमस्कार किसान साथियों, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज KHETI BADI और मैं आपका साथी संदीप जाखड़। किसान साथियों, आज के video में बात करें गेहूं की फसल में yellow rust ke bare mein। तो video शुरू करें उससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और video को लाइक करें, नीचे कमेंट बॉक्स में अपने सुझाव ज़रूर छोड़ें। किसान साथियों, जैसे कि हम पिछले तीन चार सालों से देख रहे हैं yellow rust की काफ़ी ज़्यादा समस्या आ रही है, जिससे काफ़ी ज़्यादा उत्पादन घट रहा है और उसमें किसानों को काफ़ी आर्थिक नुकसान भी हो रहा है। तो इसी विषय पर आज हमारे साथ है Syngenta कंपनी के जनप्रतिनिधि, उनसे जानेंगे हम yellow rust के रोग के पहचान के बारे में और उसके लक्षण के बारे में, और उनसे बात करेंगे उपचार के बारे में भी कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करें और कितनी मात्रा में करें। तो जी नमस्कार जी।
नमस्कार संदीप जी, मैं गुरदास सिंह आप सभी किसान भाइयों का Syngenta इंडिया लिमिटेड की तरफ से बहुत बहुत स्वागत करता हूं जी।
जी, अब अपने बात करेंगे yellow rust के गेहूं के फसल में उसके लिए पहचान के बारे में आपसे जानना चाहेंगे भी उसकी पहचान क्या है और उससे क्या नुकसान क्या है हमें।
बिल्कुल संदीप जी, जैसा मैं अ, किसान साथियों मैं आपको बता दूं कि yellow rust है जो कि जैसे दिन का टेम्परेचर अपने 15 से 20 डिग्री सेल्सियस और रात का टेम्परेचर जैसे 7 से 10 डिग्री सेल्सियस और हवा में थोड़ी नमी हो तो यह बीमारी जो जिसे अपने yellow rust या pila ratua कहते हैं या haldi rog भी किसी एरिया में कहते हैं, तो यह बहुत ही तेज़ी से फैलता है और अपनी गेहूं का बहुत ज़्यादा नुकसान इससे होता है।
अगर इसके लक्षण की बात करें तो इसकी पहचान क्या है, इसको किसान भाई कैसे जान पाएंगे भी ये वास्तव में yellow rust ही है?
अ, जैसा कि संदीप जी, अ, मैं आपको बता दूं, और जैसे अपने खेत में जाते हैं, अपने देखते हैं तो अपने yellow rust जब आता है तो अपने इसको देखते हैं कि पत्तों पर, अ, Pile rang ki धारियाँ बन जाती हैं, जिसके ऊपर की powder जैसे हल्दी जैसे powder jam jata h, जिसे अपने हाथों से अगर पत्ती को छूते हैं, touch करते हैं, देखते हैं तो अपने हाथों पर भी Pile rang का रंग टाइप या powder वो लग जाता है, जिससे अपने पहचान कर सकते हैं कि अपने खेत में haldi rog आ गया। और ये एक पेचेस के अंदर ज़्यादा आता है। अपने इसको अगर खेत के अंदर घुस के देखेंगे तो बाहर से खड़े होकर शायद लग सकता है कि नहीं आया, लेकिन अंदर जाके देखेंगे तो ये येलो, अ, जो rust है, pila ratua है, वो आया होता है जी।
अगर इसके नुकसान की बात करें तो इसको फार्मर को इसमें बड़ा नुकसान क्या है?
हाँ जी, अ, यो yellow rust है वो अपनी उपज में 70% तक का अपने को उसमें अपनी उपज में लॉस मिलता है, या घाटा कह सकते हैं, नुकसान कह सकते हैं।
हम्म।
इससे क्या होता है कि जो अपने जिस फसल पर यह आ गया, मतलब जिस वैरायटी पर या जिस खेत में ये आ गया, वो उसका हाइट भी छोटी रहेगी, जो उसके अंदर से बाली निकलेगी उसका साइज़ भी छोटा रहेगा संदीप जी, और जो दाने हैं वो पिचके हुए या उसका वजन जो अपने को कम मिलेगा, क्योंकि yellow rust से झंडा पत्ती की जो है, अ, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया है वो बाध्य हो जाती है, जिससे कि वो भोजन नहीं बना पाता पौधा, और उसके जो दानों की संख्या भी कम हो जाती है बाली में, और उसके वजन पर भी बहुत, अ, प्रभाव पड़ता है।
तो अगर किसान साथियों हमारे खेत में yellow rust अगर जो आता है, इसकी अगर जो समस्या आती है तो भी प्रोडक्शन का हमें काफ़ी ज़्यादा नुकसान होता है और जिसका सीधा सा असर हमारी जेब पर पड़ता है।
तो अगर हम बात करें इसके उपचार के बारे में तो इसके लिए हम कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करेंगे?
हाँ जी, इसके उपचार के लिए Syngenta कंपनी एक बहुत ही शानदार जो प्रोडक्ट लेके आया है, Syngenta का Ampect Xtra. यह एक दो साल्ट का mixture है, बहुत ही shaktisali salt Azoxystrobin plus Cypraconaxole, यानी कि भारत में पहली बार ये एक unique chemistry अपने को फंगीसाइड के अंदर देखने को मिल सकती है। इससे क्या है कि अपनी फसल के अंदर जो yellow rust आता है, Ampect Xtra उसको कंट्रोल करता है, यानी कि Ampect Xtra curative और preventive, यानी कि अगर अपनी फसल में yellow rust आ चुकी है तो उसके बाद अपने अगर Ampect Xtra का स्प्रे करते हैं तो उस yellow rust को बहुत अच्छी तरीके से Ampect Xtra कंट्रोल करता है और उस अपनी फसल को Ampect Xtra दोबारा बिल्कुल हरा भरा बना देता है।
भी इसको हम आने से पहले और आने के बाद दोनों कंडीशन में यूज़ कर सकते हैं।
हाँ, अगर आने से पहले किसान भाई इसका प्रयोग करेंगे, Ampect Xtra अपनी फसल की एक कवच की तरह सुरक्षा करेगा, जिससे कि अपने खेत में yellow rust भी नहीं आएगी और अपनी फसल हरी भरी रहेगी। जिससे इसके साथ साथ yellow rust को तो Ampect Xtra कंट्रोल करता ही करता है, इसके साथ इसके एक और दो फायदे हैं कि यह Ampect Xtra झंडा पत्ती को मजबूत, लंबा और चौड़ा बनाता है, जिससे कि अपनी बाली के अंदर प्रति बाली अपने को ज़्यादा दाने मिलते हैं और दानों का जो वजन है वो भी अपने को ज़्यादा मिलता है, जिससे कि अपने प्रोडक्शन बढ़ता है। और दूसरा, ये जो Terminal heat आती है, जो लास्ट में टेम्परेचर का जो स्ट्रेस प्लांट पर पड़ता है, उससे ये बचाता है, जिससे कि वजन में कमी नहीं होने देता और अपना ही जो प्रोडक्शन है वो बढ़ती है।
अगर इसके प्रयोग की बात करें तो हम कितनी मात्रा में प्रति एकड़ के हिसाब से पानी के अंदर इसकी क्या डोज रखेंगे और किस हिसाब से यूज़ करेंगे?
हाँ जी, अगर अपने इसको प्रयोग करते हैं तो एक एम एल प्रति लीटर पानी के हिसाब से इसको अपने को यूज़ करना है और कम से कम एक एकड़ में डेढ़ सौ से दो सौ लीटर पानी अपने को प्रयोग करना है। और अगर इसके सही स्टेज की बात करें तो जब झंडा पत्ती पर अपनी फसल होती है तब इसका प्रयोग करें तो अपने को बहुत ही शानदार जो रिजल्ट है वो देखने को मिलेंगे। और किसान साथियों, आपकी फसल की पैदावार भी बढ़ेगी और आप इस प्रोडक्ट को यानी कि Syngenta के Ampect Xtra को यूज़ करने के बाद आप बहुत एक खुशहाल किसान की सूची में आप अपने गांव में आने लग जाओगे।
तो किसान साथियों, ये थे Syngenta कंपनी के जनप्रतिनिधि जिनसे हमने जाना yellow rust के लक्षण के बारे में, उसकी पहचान के बारे में और उसके उपचार के लिए हम कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करें और कितनी मात्रा में यूज़ करें। तो किसान साथियों, हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसे लगी नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। धन्यवाद।